नमस्कार गुट्टे के पोटली यूट्टीूब में आपका हार्तिक स्वागत है इससमें आप देख रहे हैं यूट्टीूब पर गुट्टे की पोटली आज मैं आपके लिए एक पोंचो का डिजाइन लेकर आई हूँ ये पोंचो हमने एक रंग से बनाया है और इसको हमने बॉर्डर वाला बनाया है इसका बॉर्डर दिखने में बहुत सुन्दर लगता है पोंचो के खूब सूर्ती को बढ़ाता है ये पोंचो को बनाने में केवल 145 क्राम उन का इस्तेमाल हुआ है और एक इसमें हमने डोरी और दो इसमें हमने पॉम पॉम लगाए हैं इस पॉंचु को बताने का तरीका हम आपको बताएंगे अगर आप चाहें तो इस पॉंचु को आप बड़ा भी कर सकते हैं और छोटा भी कर सकते हैं तो आए हम पॉंचु बनाना शुरू करते हैं पॉंचु की नंबाई मैं आपक देखे, यहां से अगर हम नापते हैं, तो यहां तक इसके लंबाई लगबग 15 इंच है, आप इसे बड़ा भी कर सकते हैं, छोटा भी कर सकते हैं, अगर हम इसके लटकन को नापते हैं, तो यह 17 इंच लंबा है, और सबसे बड़ी बात यह है कि दो इंच इसका उपर से और जाएगा यहां से अगर हम इसको यहां से नापते हैं तो यह 18-19 इंच लंबा बन कर आता है पॉंचो बनाने के लिए आपको दो बातों का ध्यान रखना है यह तोनों बातों का ध्यान आपको शुरू में ही रखना है पॉंचो शुरू करते समय आप जो चेन बनाएंगे यह चेन हमको आठ की मर्टिपल में बनानी है इस पॉंचो को बनाने के लिए हमने 72 चेन्स ली है अगर आप किसी और साइज का पॉंचु बनाना चाहते हो तो 78 में आप 8 chains प्लस करके बनाए यानि 80, 88 इसी तरह से 8-8 आप उसमें जोड़ते चले जाए तो पॉंचु आपका इसका जो डिजाइन है वो ठीक आएगा दूसरी बाती है चेन बनाने के बाद जैसे ही हम चेन को जोड़ेंगे अब जिस बच्चे का पॉंचु बना रहे हो एक बार उसके सिर्च से निकाल के देख लीजिए क्योंकि उनके मोटे और पतले होने से भी चेन की लंबाई को फर्क पड़ेगा ऐसा ना हो कि पूरा पॉंचु बनाने के बाद आपकी मेनत खराब चली जाए तो इस पॉंचु को हम बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे हम एक चेन बनाएंगे हाथ से फिर से देख लीजिए और यहां से हम काउंट करते हुए एक, दो, तीन, चार, पाँच इसी तरीके से काउंट करते हुए हम 72 चेन बनाएंगे और मैंने पहले भी आपको बताया है अगर आपको बड़ा बनाना है तो आप हर बार 8 चेन बड़ा कर इस डिजाइन को बनाएंगे तो पहले हम 72 चेन बना लेते हैं 72 चेन बनाने के बाद अब हमको चेन को जोड़ना है तो यहां से हम सीथी चेन लेकर जाएंगे धीरे-धीरे लेंगे चेन बीच में घूमनी नहीं चाहिए देखे वरना हमारा पोंचू में हमीशा जोड़ लाएगा यह आखरी चेन है इस में से हम एक बार सिंगल क्रोशेट करेंगे अब हम यहां से तीन चेन बनाएंगे एक दो तीन और आखे वाली दो चेन में पहले पहली चेन में एक डबल क्रोशेट करेंगे एक चेन छूट गई है सबसे पहले हम पहली चेन में करेंगे यह देखे फिर नेक्स्ट चेन में यह हमारे पास दो डबल क्रोशेट और एक पर तीन चेन बनाने के बाद तीन हमारे पास डबल क्रोशेट हो गई एक चेन मनाएंगे एक चेन हम यहां से छोड़ेंगे और आगे वाली चेन में इस चेन को छोड़ते हुए नेक्स्ट चेन में हम एक डबल क्रोशेट करेंगे फिर से नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशेट करेंगे फिर से नेक्स्ट चेन में हम एक डबल क्रोशेट करेंगे तीन बार डबल क्रोशेट करने के बाद फिर से हम एक चेन बनाएंगे एक चेन बनाकर यहां से फिर से हम एक चेन छोड़कर आगे वाली एक चेन में इस chain को छोड़ेंगे इस chain में हम एक एक करके तीन बार double crochet बनाएंगे एक दो तीन फिर से एक chain बनाएंगे और इसी तरीके से बनाते हुए पहला हम एक round complete करेंगे तो पहले हम इस round को complete कर लेते हैं यह चेन नहीं बनाई पहले chain बनाएंगे फिर हम को double crochet करना है यह देखे हमारे पास यहाँ पर एक chain रह गी है तीन बार double crochet करने के बाद एक chain बची है यहाँ पर हम एक chain बनाएंगे और इस chain के साथ इसको आपस में हम जोड़ देंगे यहाँ से हमारा design रिपीट होगा हम पहले तीन chain बनाएंगे एक दो तीन जब आप इतना सा ही बनाएं तो ही आप अपने बच्चे के सिर में डाल कर देख लें अगर आपको छोटा लगे तो आप यहीं पर आठ chain और बनाके यह दोनों और एक एक बढ़ जाएगा इसी तरीके से आप इसको बढ़ा करते रहें अब हम तीन chain हमने बना ली है तीन chain बनाकर डबल क्रोशेट करेंगे डबल क्रोशेट हम पीछे वाले कैप में करेंगे इस कैप में इस कैप में हमको डबल क्रोशेट करना है दो बार एक दो दो बार डबल क्रोशेट करने के बाद फिर से हम एक chain बनाएंगे और यहाँ पर तीन बार हम डबल क्रोशेट करेंगे एक दो तीन तीन बार डबल क्रोशेट करके फिर एक chain फिर हम नेक्स्ट कैप में तीन बार डबल क्रोशेट करेंगे यहाँ से हमारा डिजाइन हमने दुबारा शुरू किया है इसके नीचे के हम काउंट करेंगे एक दो तीन चार पांच छे फिसे एक दो तीन चार पांच छे साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरे, चौदे, पंदरा, सोला, सतारा और अठारा इसका मतलब है कि हमारे आधे आधे नो होंगे तो जो हमारा आधा आएगा, नोवा आएगा उसके अंदर हम डिजाइन की ये चीज़ बनाएंगे तो पहले हम नो तक बना लेते हैं, फिर उसके उपर बनाएंगे ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और ये नोवा है ये नोवे का गैप है, इसमें पहले हम तीन बार डबल क्रोशेट बनाएंगे एक, दो, तीन, तीन बार डबल क्रोशेट बनाने के बाद दो चेन बनाएंगे एक, तो, इसी के अंदर हम फिर से तीन बार डबल क्रोशेट बनाएंगे एक, एक, दो, तीन टीन, ये देखे हम इस तरह जो नोवे के बाद फ़स्ट कैप आएक उसमें हमको इस तरह पहले तीन डबल क्रोशेट दो चेन फिर अफिर तीन डबल क्रोशेट बनाने हैं, उसके बाद हम पहले की तरह design बनाएंगे एक chain और हर cap में हमको 3 बार double crochet बनाने हैं एक दो तीन फिर से एक chain बनाएंगे next में हम फिर से 3 double crochet करेंगे ऐसा करते हुए हमको सारी line complete करनी है तो पहले हम सारी line बना लेते हैं यह हमने सारी line बना ली है अब जहां से हमने शुरू किया था उसमें भी हम पहले 3 बार double crochet करेंगे एक दो तीन दो chain बनाएंगे एक दो और इस chain के साथ हम जोड देंगे उधर भी हमारा तीन double crochet दो chain था और फिर तीन double crochet थे और इस और भी हमारे तीन double crochet दो chain और फिर तीन double crochet है यहां से हम अपना थर्ड राउंड शुरू करेंगे वैसे ही पहले तीन chain बनाएंगे एक दो तीन और फिर इसी कैप से हम दो पहले double crochet बनाएंगे एक दो फिर एक chain बनाएंगे और यही पर हम फिर से तीन बार double crochet करेंगे एक दो तीन इसी तरह से हमको अपना सारा डिजाइन कंप्लीट करना है पहले मैं आपको एक राउंड ओर बना कर दिखा देती हूं फिर उसके उपर बनाते हैं पहले हम यहां तक बना लें यह देखिए हमने यहां तक बना लिया है एक chain भी बना ली है अब इसके अंदर इस gap में पहले हम तीन डबल क्रोशेट बनाएंगे एक दो तीन फिर दो चेंड एक दो फिर तीन डबल क्रोशेट एक दो तीन एक चेंड और अब नेक्स कैप में हम फिर से तीन डबल क्रोशेट बनाएंगे एक दो तीन इसी तरह से बनाते हुए हमको यह देखिए इसके कैसे शेप आएगी इसके इस तरीके की शेप आती है बोट शेप में आता है यह और अगर हम इसको ऐसे करें तो बिल्कुत सिधा आजाएगा यह देखिए इस तरीके से आएगा तो मैं आपको काउंट करके बता देती हूं कि आपको कितना लंबा कितने कितने राउंड लेने हैं आपको यह देखिए 19, 19 राउंड बनाने के बाद हमने बॉर्डर बनाया है तो पहले हम 19 राउंड बना लेते हैं फिर उसके उपर बनाएंगे ये देखे, गले पर हमने किनारा बनाया है, छोटा-छोटा सा बॉर्डर भी बनाया है, आप जब इसको स्टार्ट करें, तभी इसका यहाँ पर बॉर्डर बना ले, बॉर्डर में आपको बनाना बता देती हूँ, जहां से हमने शुरू किया है, वहीं से हम इसका बॉर्डर पहले हम एक बार सिंगल क्रोशेट से जोड़ेंगे, एक चेन बनाएंगे, फिर से इसमें हम सिंगल क्रोशेट से इसको जोड़ देंगे, दो चेन बनाएंगे, एक दो, अब हमको इसके अंदर ये एक चेन से छोटा सी लूप बनी है, इसमें दो बार डबल क्रोशेट करना है, एक दो, एक बार डबल क्रोशेट करके, next gap में हमको इसको इसके साथ जोड़ देना है बनाते समय ये ध्यान रखना है कि सेथी side से ही हमको ये बनाना है फिर से दो chain लेंगे एक टो और इस छोटे सी loop में हम दो बार double crochet करेंगे और फिर आगे वाली loop में हम इस gap में हम इसको single crochet से जोड़ देंगे और इसी तरह से बनाते हुए हम अपना ये सारे का सारा किनारा complete करेंगे ये पोंचू की लंबाई देखिए मैं आपके सामने नाप देती हूँ यहां से लेकर यहां तक ये पूरे 9 इंच है अगर इसको हम यहां से नापते हैं उपर से नापेंगे तो इसके लंबाई सारे क्यारा इंच आ गई है अब हमको इसके नीचे बॉर्डर बनाना है तो बॉर्डर बनाने के लिए सबसे पहले हम इसको आपस में जोड़ देते हैं इसको हम slip stitch से जोड़ेंगे और यहां से मैं आपको गिन के दिखा बता देती हूं कि हमने कितने राउंड बनाए हैं एक, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरे, चौदे, पंदरा, सोला, स्तारा, अठारा, उननिस उननिस राउंड बनाने के बाद अब हमको बॉर्डर शुरू करना है बॉर्डर बनाने के लिए आपको इस बात का ध्यान रखना है डिवीजन में ये गैप चाहिए, इस गैप को छोड़के, ये जो हमारा साइड का गैप है इसको छोड़के हमारे पास गैप, चार के डिवीजन का होना चाहिए, मैं आपके सामने काउंट करती हूँ एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरे, चोड़े, पंदरे, सोले, स्तारा, अठारा, उननिस, बीस, इकिस, बाइस, तेईस, चौबिस, पचिस, छबिस, सताइस और अठाइस अठाइस को अगर हम चार से डिवाइड करते हैं, तो पूरा-पूरा जाता है, सेवन आएगा, यह देखे 28 को अगर हम फोर से डिवाइड करते हैं, तो साथ आता है, इसमें हमारे पास रिमेंडर कुछ नहीं आना चाहिए यहनके चार का टेबल, जो चार के से मल्टिप्लाई हो जेए, यह यह जी चार से डिवाइड हो जेए, 24, 28, 32, 36, 40, तो हमारा यह बौर्डर का डिजाइन बनेगा, वरना हमारा डिजाइन बनेगा नहीं, अगर आप इसको बड़ा बनाना चाहते हो, तो यह गैप आपके पा हैं, तो अब हम इसका बौर्डर बनाते हैं, बौर्डर बनाने के लिए पहले हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, इसकी यह चीज़ हम ऐसे की ऐसे ही बनाएंगे, दो बार इसमें और डबल क्रोशेट करेंगे, पहले, एक, दो, यह हमारा एक तीन हो गया, अब हम यहां से पाँच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और पहले वाले गैप में हम इसको सिंगल क्रोशेट से जोड़ते चले जाएंगे, फिर से पाँच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और इसको नेक्स्ट कैप में इस तरीके से जोड़ देंगे, फिर से चार पाँच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और नेक्स्ट कैप में इसको जोड़ देंगे, इसी तरह से बनाते हुए पहले हम यहां तक बनाएंगे, यहां तक, फिर उसके उपर बनाएंगे तो पहले हम ये बना लेते हैं ये देखिए हमने यहां तक बना लिया है इसके बाद फिर से हम पांच चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, और पांच और इस के नारे को हम पहले की तरह ही बनाएंगे जैसे हमने पहले बनाया है तीन डबल क्रोशेट दो चेन दो चेन एक, दो फिर से तीन डबल क्रोशेट एक दो तीन यहां से फिर से हम पांच चेन लेंगे एक, दो तीन, चार, पांच और फिर्स्ट गैप में हम इसको सिंगल क्रोशेट के साथ अटैज करतेंगे फिर से पांच चेन लेंगे एक, दो तीन, चार, पांच और नेक्स्ट गैप में हम इसको इसका नेक्स्ट गैप यह है तो इसमें हम फिर से इसको अटेच करेंगे और इसे तरीके से बनाते हुए हम पहले यहां से बनाते हुए लाएंगे और यहां पर हम पहले यहां तक बनाएंगे फिर इसके साथ अटेच करेंगे फिर आगे बनाएंगे तो पहले हम यह बना लेते हैं यह देखे यह हमारा आखरी का गैप है इसमें हम एक बाल इसको सिंगल क्रोशेट कर देंगे फिर पांच चेन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच और इसमें हम पहले की तारा पहले तीन डबल क्रोशेट बनाएंगे एक दो तीन दो चेन हमेशा की तरह एक दो अब हम इसमें यहाँ पर इसको स्लिप स्टिच के साथ जोड़ देंगे तीन चेन फिर से बनाएंगे एक दो तीन और इसी कैप में दो बार डबल क्रोशेट करेंगे एक दो दो बार डबल क्रोशेट करने के बाद एक चेन हमको यहां से बनानी है एक चेन बना ली अब इस फर्स्ट कैप में हम नो बार डबल क्रोशेट करेंगे तो एक बार मैं आपको बना के दिखाती हूँ पूरा एक दो तीन चार पाच चे साथ आच और एक मुँँ एक पर इनको गिल लेते हैं हम एक, दो, तीन, चार, पांच नेक्स्ट कैप में इसको जोड देंगे फिर से पांच चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच इसको इसको नेक्स्ट कैप में फिर से जोड देंगे दो पर चेन बनाने के बाद हम फिर से बिना चेन डाले नेक्स्ट कैप में नो बार डबल स्टीच बनाएंगे डबल क्रोशेट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, नो बार डबल क्रोशेट बनाने के बाद फिर से अब हम इस नेक्स्ट कैप में सिंगल क्रोशेट के साथ जोड देंगे और दो बार पांच पांच चेन बनाके इसमें जोडेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच next cap में single crochet के साथ जोड़ देंगे फिर से 5 chain बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 इसमें जोड़ देंगे दो बार जोड़ने के बाद हमको फिर से ये 9 double crochet बनाने है इसे तरह से बनाते हुए हमको पहले यहां तक complete करना है ध्यान इस बात कर रखना है कि जिस तरह से हमारे शुरुवात में यहाँ पर नो डबल क्रोशेट आए है आखिर में भी हमारे नो डबल क्रोशेट आने चाहिए तब ही डिजाइन ठीक बनेगा वरना डिजाइन खराब हो जाएगा तो पहले हम यह बना लेते हैं यह देखिए यह आखिरी बार भी हमको ऐसे ही बनाना है इसमें नो बार डबल क्रोशेट करना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और फिर से अब हम इसकी में एक चेन बनाएंगे और पहले हम तीन डबल क्रोशेट करेंगे एक, दो, तीन, दो चेन, एक, दो, फिर से तीन डबल क्रोशेट एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशेट बनाने के बाद एक चेन और अब हम को फिर से इसमें फर्स्ट वाले में नो बार डबल क्रोशेट करना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और एक नूँँँँँँँँँद फिर से हम इसको इसमें सिंगल क्रोशेट से अटैच करेंगे और पांच चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच इसको नेक्स्ट वाले लूप में जोड़ देंगे सिंगल क्रोशेट से जोड़ेंगे फिर से पांच चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच और इसको इसमें जोड़ देंगे इस तरह के दो गैप बनाने के बाद हमको फिर इस तरीके के नेक्स्ट लूप में नो बार डबल क्रोशेट बनाना है इसी तरीके से बनाते हुए हम यहां तक बनाएंगे और ध्यान यह रखना है आखरी लूप में भी हमारे पास नाइन डबल क्रोशेट आने चाहिए तभी डिजाइन ठीक बनेगा अगर हम निचे का गैप 4 के डिविजन में लेंगे तो यह चीज आएगी आदरवाइस नहीं आएगी तो पहले हम यह बना लेते हैं आप इधर देखिए इधर भी स्टार्टिंग में नो डबल क्रोशेट है और इस और भी स्टार्टिंग में नो डबल क्रोशेट है अब हम उधर का सरकल कमप्लीट कर लेते हैं यह देखिए पहला राउंड हमने कमप्लीट कर लिया है इधर से भी पहली लूप में नो बार आए है और इधर से भी आखरी लूप में दो बार आए है पहली और आखरी लूप में नो बार डबल क्रोशे आने पर डिजाइन ठीक आएगा, अब हम इसको यहाँ पर पहले की तरह इसमें तीन डपल क्रोशेट लेकर, एक, दो, तीन, तीन डपल क्रोशेट, दो चेंड, दो चेंड, एक, दो, और इसके साथ हम को स्लिप स्टीच के साथ चोड़ देना है, यहाँ से फिर से हम डिजाइन शुरू करेंगे, तीन चेंड बनाएंगे, एक, दो, तीन, और इसमें दो बार डपल क्रोशेट करेंगे, एक, दो, दो बार डपल क्रोशेट करने के बाद, अब हम नो बार डपल क्रोशेट करेंगे, और हर बार एक चेन बनाएंगे, डबल क्रोशेट करने के लिए हमें ये पहली चेन छोड़ कर यहाँ से पीछे से चेन का ये धागा लिते हुए हमको, नू बार डबल क्रोशेट करेंगे, पहली चेन का धागा हमने नहीं लिया, आप देख सकते हैं, छोड़ा हुआ है, एक डबल क्रोशेट, एक चेन, फिर से डबल क्रोशेट बनाएंगे, यहाँ से हम पीछे की तरफ लेंगे, यहाँ से पीछे का धागा लेते हुए, यहाँ से धागा लेंगे, फिर से एक चेन बनाएंगे, चेन का पहला धागा छोड़कर, पीछे के दो धागे लेते हुए हम, इस तरीके से करते हुए पहले हम, नू बार डबल क्रोशेट बनाएंगे, चार बार हमने बना लिये हैं, यह पांच्वी बार, एक चेन, यह सिक्स्त बार, छटी बार, एक चेन, यह सात्मी बार, फिर से एक चेन लेंगे, यह आठमी बार, एक चेन, और अब हमको आखरी बार लेना हैं, नू मिम बार, एक तो, तीन, चार, पांच, छे, सात, सात हैं, यह आठमी बार, एक चेन लेकर, यह हमारा नू मिम बार का है, इस पर हम इस लूप में, जो हमारी पहली लूप है, उसके साथ, सिंगल क्रोशेट से जोड़ेंगे, और एक बार, पांच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, और इस नेक्स्ट लूप में हम जोड़तेंगे, यहीं से फिर से हम डबल क्रोशेट बनाना शुरू करेंगे, और पीछे से धागा लेंगे, एक, एक डबल क्रोशेट बनाने के बाद फिर एक चेन बनाएंगे, फिर से डबल क्रोशेट को पीछे से लेते हुए, फिर एक चेन बनाएंगे, इसे तरह से यहाँ पर भी हम नो बाद डबल क्रोशेट बनाएंगे, और एक गैप बनाते हुए हम सारे का सारा सरकल कम्प्लीट करेंगे, यहाँ तक आएंगे, फिर उसके आगे बनाएंगे, पहले हम इसे बना लेते हैं, यह देखे हमने सेकेंड राउंड, बादर का सेकेंड राउंड कम्प्लीट कर लिया है, इसकी चेन बनकर बहुत सुंदर आई है, इसको इसके साथ जोडनी के बाद उपर हमने तीर डबल क्रोशेट बना लिये हैं, अब हम बॉडर की तीसरी लाइन बनाएंगे, तीसरी लाइन बनाने के लिए क्रोशेट पर धागल पेटेंगे, और पीछे से लेकर आएंगे, और ऐसे लेकर जाएंगे, पॉर्डर के तीसरी लाइन में हम दो बार चेंड बनाएंगे एक दो अभी हम इसको फिर से हम पीछे से लाएंगे और यहां से ले जाएंगे वापसी एक डबल क्रोशेड करेंगे दो चेन बनाएंगे एक दो फिर से पीछे से लाएंगे और आगे से पीछे ले जाएंगे और फिर से एक डबल क्रोशेट बनाने के बाद दो चेन बनाएंगे एक दो फिर से इसी परकार बनाते हुए पहले हम एक फूल बनाएंगे फिर उसके ओपर बनाएंगे एक दो एक मैं आपके सामने बनाऊंगी एक डबल क्रोशेट एक दो एक डबल क्रोशेट पीछे से दो ची एक दो एक डबल क्रोशेट पीछे से दो ची एक दो फिर से एक डबल क्रोशेट पीछे से दो ची एक दो एक डबल क्रोशेट पीछे से दो ची एक दो फिर से एक डबल क्रोशेट हम पीछे से लेंगे आखरी बार हमको कोई chain नहीं बनानी, तो हम इसे count कर लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नू, ये एक ज़्यादा बन गया है, ये देखिए, एक ज़्यादा बन गया था मेरे से, वो मैंने हटा दिया है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नू, नू बार बनाने के बाद, हम ये first gap में, इस बार हमारे पास एक ही gap है, उसमें हम सिंगल क्रोशेट से इसको जोड़ देंगे, और फिर से हम बिना चेन बनाते हुए, पीछे से लेंगे, इसको नहीं बनाना, पिछली बार मैंने बना लिया था, तो एक जाता हो गया था, ये देखिए, पीछे से लेंगे, और एक डबल क्रोशेट बनाएंगे, ये जो हमारा first है, वो इस लूप का एक हिस्सा है, इसका ये पांच चेन जो मनाए थी, उसका ये first है, इसलिए first को नहीं लेंगे, वरना हमारे जादा बन जाएंगे, एक दो चेन, फिर से next डबल क्रोशेट में, फिर से दो चेन, और इसी तरीके से बनाते हुए, हम अपना बॉर्डर का दूसरा राउंड कम्प्लीट करेंगे, तो आगे बनाएंगे, अब देखिए, बॉर्डर का हमने पहला राउंड पिल्कुल कम्प्लीट कर लिया है, अब हम दूसरा राउंड स्टार्ट करेंगे, दूसरा राउंड स्टार्ट करने के लिए, हम जहां से अपना बनाते हैं, वहीं से शुरू करेंगे, तीन चेन, दो क् क्रोशेट, उसके बाद अब हम पाच चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, बॉर्डर के एक करो में चार लाइने हैं, तो ये हमारी पहली लाइन है, इसमें एक कैप छोड़कर दूसरे कैप में हम सिंगल क्रोशेट से जोड़तेंगे, फिर से पाच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चेन बनाकर एक गैप छोड़कर दूसरी गैप में हम इसे अटैच करेंगे, फिर से पांच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चेन बनाकर एक गैप छोड़ेंगे, और दूसरी गैप में हम इसको जोड़ेंगे, फिर से हम पांच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, और एक गैप छोड़कर दूसरी गैप में हम इसको जोड़ेंगे, जहां तक हमने चार बार चेन बना ली है, एक, दो, तीन, चार, पांचवें बार की चेन हम इन दोनों को जोड़ते हुए बनाएंगे, यहां भी हमने एक gap छोड़कर जोड़ा है यहां भी हम एक gap छोड़कर इसमें हम attach करेंगे पहले 5 chain बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 5 chain बनाने के बाद इस एक gap को छोड़ेंगे और इसमें हम इसको जोड़तेंगे फिर से 5 chain बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 एक gap छोड़ेंगे यह वाला और इसमें हम इसको जोड़तेंगे फिर से 5 chain बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 एक gap छोड़कर दूसरी gap में हम इसे जोड़तेंगे फिर से हम 5 chain बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 एक gap छोड़कर दूसरी gap में जोड़ेंगे और यहां से count करेंगे हम 1, 2, 3, 4 तो हमारा बिलकुल यहां पर आखिर इसकी तरह आ गया इधर भी एक gap है हमारे पास आप देखे इधर भी हमारे पास एक gap है एक gap छोड़कर हम फिर से 5 बार chain बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच और इस एक gap को छोड़कर हम इसमें जोड़ेंगे हम इसी तरह से जोड़ेंगे कि हमारा इधर का हिस्सा और हर बार यह वाला हिस्सा हमारा बिलकुल बराबर आना चाहिए इधर भी एक gap और दो बार यह है और इधर भी हमारे पास एक gap है और दो बार यह double crochet है इसी तरह से जोड़ते हुए हम अपने border का दूसरे हिस्से का पहला round बनाएंगे तो पहले हम यह बना लेते हैं ध्यान यह रखना है हर बार यहां से count करेंगे एक दो तीन चार चार के उसमें चलना चाहिए यहां से फिर हम एक करके count करते हुए चलाएंगे तो पहले हम यह हिस्सा बना लेते हैं यह देखिए यहां पर हमने जो border दूसरी बार बनाना उसको शुरू किया था यह हमने complete कर लिया है हमने इस और भी यह देखिए इस और भी हमने यहां से count करेंगे एक दो तीन चार फिर पांच चेन बनाएंगे और पहले की तरह हम इसे बना लेंगे अब इस और भी हम यहां से count करेंगे एक दो तीन चार और यहां पर हम पांच चेन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच और इसको हम पहले की तरह जोड़ देंगे तीन डबल क्रोशेट करेंगे एक दो तीन तीन डबल क्रोशेट करने के पाद दो चेन बनाएंगे एक दो और इसको हम इसके साथ जोड़ देंगे फिर से तीन चेन बनाएंगे एक दो तीन डबल क्रोशेट एक दो और हम पहली चेन में पहले गैप में नो बार डबल क्रोशेट करेंगे जैसे हमने यहां पर किया था तो पहले हम नो बार डबल क्रोशेट कर लेते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो बार डबल क्रोशेट करने के बाद इसको नेक्स्ट कैप में हम पहले की तरह जोड देंगे पांच चेन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच चेन बनाएंगे और सेकंड कैप में उसको जोड देंगे फिर से 5 चेन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच और इसको हम इस कैप में नेक्स्ट कैप में जोड देंगे यह देखे एक इस कैप में जोड़ा इस कैप में जोड़ा अब हमको इस कैप में नो बार डबल क्रोशेट बनाना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो नो बार बनाने के बाद अब हम फस्ट गैप में पहले इसको जोड़ेंगे सिंगल क्रोशेट से पांच चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच पांच चेन बनाने के बाद फस्ट गैप में जो फस्ट हमारी लूप में उसको में जोड़ देंगे फिर से 5 chain बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 और इस gap में हम इसको जोड़ देंगे अब यह जो हमारे पास फिर से यह आया है यहाँ पर जो center में हमारे पास आता है हर बार इसमें हमको 9 double crochet बनाने हैं यहाँ पर भी हमने जो यहाँ के उपर का था इसमें हर बार आपको 9 बार double crochet बनाना है और एक शुरू में और एक आखिर में हमारे पास double crochet आना चाहिए आएगा ही आएगा तो आप तभी हमारा design ठीक बनेगा तो हम इसी तरीके से बनाते हुए पहली दूसरी और तीसरी line complete कर लेंगे पहली line हमने बना ली है दूसरी हम बना रहे हैं दूसरी तीसरी और चौथी line complete करेंगे फिर उसके उपर बनाएंगे तो पहले हम यह बना लेते हैं दूरी बनाने के लिए हमने double धागा लिया है double धागा लेकर इसको ऐसे उंगली पर लपेट कर यहां से हम एक बार निकाल लेंगे एक chain ऐसे बना लेंगे और फिर क्रोश्या क्रोश्य से हम जैसे simple chain बनाते हैं वैसे chain बनाएंगे इसी तरीके से बनाते हुए है हम जितनी हमें जुरूरत है उतनी लंबी chain बना लेंगे तो पहले हम chain बना लेते हैं फिर उसके आगे बनाएंगे यह देखें डोरी हमने बना ली है chain से ही बनाते हुए हमने कितनी लंबी डोरी बनाई है 40 इंच लंबी डोरी बनाई है अब हम इसको इसके गले में यहां से इसके अंदर डालेंगे तो इसको डालने के लिए हम कुरोश्य का इस्तेमाल करेंगे यहां से हमारी डोरी बहार आनी चाहिए ऐसे यह मैंने यहां पर काठ लगाके इसके एक हुक बना लिया है ऐसे और यहां से हम इसी तरीके से लेते हुए अपनी डोरी को निकालते रहेंगे फिर से एक कैप छोड़के दूसरे कैप से कुरोश्य डालेंगे और पहले कैप से निकाल लेंगे फिर से इसको हम निकाल लेंगे यह देखिए ध्यान यह रखना है कि हमारे डोरी यहां से यहां से नहीं एक कैप छोड़कर यहां से बाहर आनी चाहिए यहां से बाहर आनी चाहिए इस गैप से बाहर नहीं आनी चाहिए एक कैप हमारा खाली रहना चाहिए इसी तरह से डोरी डालते हुए हम पहले सारी डोरी डाल लेते हैं पीछे से भी देखिए हम एक कैप छोड़कर यह सेंटर का कैप छोड़कर फिर यहां से तीसरे से लेंगे जब आखिर बीच का आजएगा हमारा सेंटर को छोड़कर एक दो तीन तीसरे से क्रोशिय डालेंगे दूसरे में इससे निकालेंगे और अब हमें फिर से वैसे ही डोरी को पोंचु में डालते हुए सारी डोरी डालनी है यह देखिए, यहाँ पर एक gap छूटा है, दोनों साइट से हमारी डोरी बहार आई है, डोरी ऐसे ही बहार आने चाहिए, 40 इंच की डोरी बिल्कुर ठीक आई है नाप में, अब हम यहाँ पर लगाने के लिए pom-pom बनाएंगे, फिर उसे लगाएंगे आप देखिए, एक pom-pom हमने लगाया है, एक हम आपके सामने बनाएंगे, फोम-pom बनाने के लिए हम फॉर्ट का इस्तिमाल करेंगे फॉर्क का इस्तिमाल करके ये हम डबल धागा लेंगे और इसको सेंटर से ऐसे हम अपने हाथ में इसको डबल करके पकड़ लेंगे और इसके उपर हम ऐसे खुमाते हुए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, 75 ताइमस हमको धागा लपेटना है तो पहले हम 75 ताइमस धागा लपेट लेते हैं 75 ताइमस धागा लपेटने के बाद हम ये जो पीछे का इसका धागा है इसको निकालेंगे यहां से सेंटर से लाएंगे और यहां पर एक गाठ लगातेंगे अब हम धीरे-धीरे इसको यहां से बाहर निकालेंगे यहां पर इसको अब हम को गाठ को अच्छे से कस के बाद देना है ताकि यह किसी भी केस में धीली ना हूँ अब हम इसको धीरे-धीरे यहां से सारा काटेंगे अब हम धीरे-धीरे से इसको गोल अकार देंगे धीरे-धीरे काटेंगे दुबारा काट सकते हैं लेकर एक बार जादा कट गया तो फिर यह खाराब हो जाएगा तो पहले हम धीरे-धीरे इसको कटाई करके पहले इसे गोल अकार देंगे यह देखिए बिलकुल गोल बन गया है बस इसके कटाई आप धीरे-धीरे कीजिए तभी यह गोल बनेगा कहीं से जल्द भाजी में जादा इसको ना काटें अब हम इसको इसके साथ जोड देंगे करें आप देंगे इसके सब पक्की कांट लगा देंगे पूंचू हमारा बनकर पूरा तयार है देखिए पूंचू बनकर पूरा तयार है बॉर्डर वाला पूंचू हमने बनाया है तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेर करें अगर बहुत अच्छा लगा हो और यूसफुल लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें गुड़ी की पोटली में जल्दे ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए देखते रहें गुड़ी की पोटली नमस्कार धन्यवाद